इस वीडियो में हम देखेंगे कि कोई भी cubic equation अगर हमें दी गई है तो हम उसे कैसे solve करेंगे। कुछ cubic equations बहुत ईजी होती हैं, उनमें ऑलरेडी यहाँ पे हम आराम से रूट निकाल सकते हैं, लेकिन कुछ बहुत डिफिकल्ट होती हैं कि उनका सामने सामने से रूट नहीं दिया रहता। सबसे पहले हम ये याद कर लेते हैं कि कोई cubic equation अगर हमारे पास है तो उसके तीन सॉल्यूशन होते हैं, ठीक है, क्योंकि एक्स क्यूब हमेशा ऐसे याद रखते हैं हम, क्वाड्रेटिक होती है यानी उसका हाईएस्ट पावर टू होता है, उसके दो सॉल्यूशन होते हैं। तो इसका जो पहला सॉल्यूशन हम निकालते हैं, इसके स्टेप्स मैं अभी बता रही हूँ। इसका हमें पहला सॉल्यूशन हिट एंड ट्रायल से निकालना पड़ेगा। ऐसी टाइप की कोई कॉम्प्लिकेटेड हमें equation दी गई है जिसका सोल्यूशन बहुत मुश्किल, बहुत देर तक आप solve करेंगे तब भी नहीं निकलेगा। तो पहला सोल्यूशन जो है, यानी पहला इसका जो रूट है वो हम कैसे निकालते हैं, वो हम हिट एंड ट्रायल से निकालेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे ये, ये जो equation हमें दी गई है इसमें हम one minus one two minus two इन सब तरीके की छोटी छोटी वैल्यूज़ को पुट करेंगे और अगर आंसर ज़ीरो आ रहा है, इधर सिर्फ इस equation में रखेंगे, सिर्फ इस equation में, और अगर इसका आंसर ज़ीरो आ रहा है इस equation में रखेंगे, मतलब x की जगह रखेंगे। अगर ज़ीरो आ जाए मतलब वो एक हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम वन रखेंगे तो देखिए वन क्यूब वन हो जाएगा, वन स्क्वायर टेन यहाँ पे आ जाएगा, प्लस थर्टी वन एक्स है तो प्लस थर्टी वन हो जाएगा, माइनस थर्टी हो जाएगा, ये आपको ज़ीरो नहीं देगा, ठीक है। थर्टी वन प्लस वन हो गया थर्टी टू माइनस फोर्टी, ये आपको ज़ीरो नहीं देगा। अगर आप, अगर हम माइनस वन रख के देखेंगे तो पूरा नेगेटिव में आएगा। देखिए माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर होगा वन, तो यहाँ पे आ गया सिर्फ minus ten, minus thirty one हो जाएगा और ये माइनस थर्टी, ये पूरा माइनस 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 है तो आपको नेगेटिव में आंसर आएगा। तो ये दोनों तो भैया रूट नहीं है। अब हम टू रख के देखते हैं। ऐसी छोटी छोटी वैल्यूज ही जो होती हैं बेसिकली हमेशा मोस्टली रूट होती है। तो अब हम टू रख के देखेंगे, टू रखेंगे तो टू का क्यूब होता है एट, माइनस टू टू ज़ा फोर है और इंटू टेन कर देंगे तो फोर्टी हो जाएगा, प्लस थर्टी वन एक्स, यहाँ पे आप करेंगे मल्टीप्लाई तो टू वन ज़ा टू और ये सिक्सटी टू हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई करेंगे एक्स की जगह टू रखेंगे तो माइनस थर्टी। अब इधर देखिए सिक्सटी टू प्लस एट करेंगे तो हो जाएगा आपका सेवेंटी और माइनस फोर्टी माइनस थर्टी करेंगे तो माइनस सेवेंटी, ठीक है। तो आपने जब टू यहाँ पे रखा तो आपको मिल गया सेवेंटी माइनस सेवेंटी ज़ीरो, यानी टू इसका एक रूट है। अब हम एक एक्स माइनस टू इस तरीके से इसमें फैक्टराइज करना सीखेंगे। अब हम टू आंसर आ गया था तो अब हम एक्स माइनस टू इस तरीके से इस फॉर्म में लाएंगे। X minus two, two answer था तो क्या लिखेंगे एक्स माइनस टू। अब कैसे भाई, आप देखते जाइए, लिखते जाइए कॉपी में, आपको समझ आते जाएगा। देखिए x cube minus ten x square है तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं क्या, x cube minus two x square minus eight x square, बाकी का ऐसे ही same, plus thirty one x minus thirty, ऐसे लिख सकते हैं, इक्वल्स टू जीरो तो लिखेंगे ही, ठीक है। ये यही आंसर दे देगा हमें, माइनस टेन एक्स स्क्वायर ही है ये, बस हमने इसे अलग तरीके से लिखा, minus two x square minus eight x square क्यों लिखा आप देखिए।
इसमें ज़रा ध्यान दीजिए, मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर बाहर निकाल रही हूँ, कॉमन ले रही हूँ, ठीक है। तो अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस टू, ठीक है। जब आप अंदर मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर को इस एक्स माइनस टू से तो आपको यही आंसर मिल जाएगा। बाकी सब आप ऐसे ही लिख दीजिए, eight x square plus thirty one x minus thirty equals to zero. अब ठीक है, अब हमें इसको भी एक्स माइनस टू के फॉर्म में करना है, इसे कर सकते हैं क्या हम, देखते हैं। एक्स स्क्वायर लिखिए, एक्स माइनस टू लिखिए, ठीक है, माइनस। अब यहाँ पे आप एट एक्स कॉमन लेना चाहेंगे तो सबसे पहले आप इसे इस तरीके से लिखिए कि एट टू ज़ा कुछ वैल्यू दे, तो एट, क्योंकि हमें एक्स माइनस टू चाहिए, तो आप यहाँ लिखेंगे minus eight x square plus sixteen होता है, तो sixteen x plus fifteen x minus thirty equals to zero. Fifteen क्यों आया समझ गए आप, हमें सिक्सटीन चाहिए था यहाँ पे, लेकिन आंसर क्या है यहाँ पे, मतलब हमें किस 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 चीज़ को हम ओपन कर रहे हैं, थर्टी वन एक्स को, तो sixteen x plus fifteen x आप करेंगे तो आपको थर्टी वन एक्स मिल जाएगा। हमने यहाँ कुछ गलत किया नहीं mathematics के रूल्स के हिसाब से। अब लिखा हमने x square x minus two लिखा। अब यहाँ पे आप एट एक्स कॉमन ले लीजिए, कहाँ से, यहाँ से आप लेंगे तो क्या आएगा, माइनस एट एक्स आएगा बाहर, एक्स अंदर आएगा। अब यहाँ हम मल्टीप्लाई करके हमें प्लस चाहिए तो माइनस, ठीक है, और ये आप टू लिख दीजिए तो सिक्सटीन एक्स आपको मिल जाएगा। अब फिफ्टीन एक्स माइनस थर्टी बहुत आसान है, फिफ्टीन बाहर ले लीजिए, एक्स माइनस टू, अब यहाँ पे इक्वल टू जीरो नीचे लिख दे रही हूँ। समझ आया आपको। अब आप मल्टीप्लाई करेंगे, आपको पूरा यही चीज़ को मैंने बस थोड़ा ओपन कर दिया क्योंकि हमने पहले स्टेप में निकाल लिया कि हमारा रूट टू है, तो हमने एक्स माइनस टू के फॉर्म में हम समझ गए कि एक्स माइनस टू के फॉर्म में हम इसे ओपन कर सकते हैं, तो हमने उस मेथड से इसे ओपन किया। अब हम क्या करेंगे कि अब हम यहाँ पे इक्वल टू जीरो इधर समझ लीजिए, यहाँ जगह कम है। अब हम एक्स माइनस टू यहाँ पे इन तीनों टर्म्स में से, किन तीनों टर्म्स में से, इसमें, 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 तीनों में एक्स माइनस टू है, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, तो हम क्या करेंगे, एक्स माइनस टू कॉमन निकाल लेंगे बाहर। तो एक्स माइनस टू जब हमने बाहर निकाला तो हमें क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या था, माइनस एट एक्स था और फिर एक्स माइनस टू था प्लस फिफ्टीन, फिर एक्स माइनस टू था जो हमने बाहर निकाल लिया, कॉमन लेना हमें आता है, इक्वल टू जीरो। अब हम इसे आराम से सॉल्व कर लेंगे। तो अब मैंने वो इरेज करके फिर से यहाँ पे equation लिख दी है, एक्स माइनस टू हमने बाहर निकाल लिया था और ये हमने अलग से लिख लिया। अब क्वाड्रेटिक equation यानी जिसका पावर मैक्सिमम पावर टू होता है वो हम तो बचपन से सॉल्व करते आ रहे हैं, ये एकदम आराम से सॉल्व हो जाएगा। और अभी हमें बस roots हमारे मिलने ही वाले हैं, हमारा आंसर मिलने ही वाला है। एक्स माइनस टू हमने लिखा, ठीक है। अब इसे हम एट एक्स को कैसे लिख सकते हैं, देखिए फिफ्टीन आना चाहिए मल्टीप्लाई करके और ऐड करके हमें एट एक्स मिलना चाहिए, तो हम कैसे लिखते हैं इसको, five x minus three x plus fifteen. ये चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये सबको आती है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और five x minus three x minus five x minus three x हमें क्या देता है, एट एक्स। और ये माइनस माइनस का भी यहाँ पे ध्यान रखना ज़रूरी है क्योंकि ये माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके हमें फिफ्टीन एक्स स्क्वायर दे देगा, ठीक है, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर। तो अब हम यहाँ पे इसे सॉल्व कर लेंगे एकदम आराम से। यहाँ हमने एक्स बाहर निकाला इसके लिए, ठीक है, यहाँ अब हमने लिखा एक्स माइनस फाइव। अब यहाँ पे हमने माइनस थ्री यहाँ रखा, इस इस टर्म के लिए क्या करेंगे, एक्स माइनस फाइव, ये आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यही मिल जाएगा minus three x minus minus multiply होकर आप क्या देगा, प्लस फिफ्टीन। तो ये आपने लिखा और ये bracket close equals to zero. अब आप इसे आराम से लिख सकते हैं एक्स माइनस टू, ये हो गया आपका एक्स माइनस थ्री, ये हो गया आपका एक्स माइनस फाइव। ठीक है, ये आपको तीन इस तरीके से मिल गए। अब तो हमें आराम से आता है। अब ये दोनों जब जीरो हुए उधर जाके तो हमें मिला x का वैल्यू टू, जब ये दोनों जीरो होंगे तो हमें x मिल जाएगा फाइव, जब ये दोनों जीरो होंगे तो हमें मिल जाएगा x minus three equals to zero, यानी कि x इक्वल्स टू थ्री। यहाँ जो रहता है वो जीरो में जाके x minus two equals to अगर जीरो है तो आपको x इक्वल्स टू टू मिल जाता है, तो वही लिखा है यहाँ पे। तो हमें तीन हमारे आंसर मिल गए, x की वैल्यू हमें यहाँ तीन मिल गई, टू यानी हमें आंसर मिल गया, हमारे cubic equation का सोल्यूशन मिल गया टू फाइव थ्री, ये है हमारा आंसर।